अजय जी, ये पशुपेश की स्थिति आपकी पार्टी में क्यों है? आप तो बताते हैं ना कि आप बहुत बड़े राम भक्त हैं, आप तो बहुत बड़े सनातनी हैं, और इस बार इनविटेशन bjp के तो आया नहीं, ये तो विधानसभा अध्यक्ष का है, तो क्लियर कट लाइन क्यों नहीं है कांग्रेस की?
विधानसभा स्पीकर क्या श्यामलालपुर से आए हैं या लंदन से आए हैं? वो भी तो bjp ने बना के भेजे हैं प्राची जी। अब मैं ये बताना चाहता हूँ आपके सवाल का जवाब बड़ी बड़ी विनम्रता से बताना चाहता हूँ जी।
सर, चेयर की तो गरिमा रख लीजिए ना, कम से कम चेयर की गरिमा रख लीजिए, इतना तो गरिमा रख लीजिए ना।
अभी अभी थोड़ी देर पहले थोड़ी देर पहले भाजपा के प्रवक्ता एक सीडी लेके आते हैं, लाल नदी कर दी, आसमान सफ़ेद कर दिया। एक इनके पास सीडी है जो इनको निर्देश दिया जाता है, इसे लेके जाइए, उसे ही गाइए।
सीढ़ी लाए हैं।
देखिए, राम हर गली में, हिंदुस्तान के हर मोहल्ले में, हर शहर में, हर जिले में, हर जनपद में, हर प्रांत में, हर दिल में बसे हैं। इसके लिए ना तो सर्टिफिकेट की ज़रूरत है। ये सनातन का अपमान करने वाले लोग, ये चारों धर्माचार्यों का, शंकराचार्यों का अपमान करने वाले लोग, ये हिंदू धर्म का अपमान करने वाले लोग और ये नकली हिंदू हिंदुस्तान में राम को कहते हैं हम लेके आए, कोई कैद में मौजूद थे लेके आए, वो तो कणकण में सालों से, करोड़ों वर्षों से मौजूद हैं और सबके दिल में रहते हैं। और इन्हीं भगवान श्री राम ने इन्हें पद, पावर, पैसा, सत्ता, प्रतिष्ठा दी है और जब छीनेंगे तो बाढ़ आएगा, पता भी नहीं चलेगी। मैं ये बताना चाहता हूँ प्राची जी कि भगवान भगवान होता है, इंसान इंसान होता है। जब इंसान भगवान को छोटा करके और हाथ पकड़ के ले जाए तो आखिर क्यों उन्नीस सौ उनचास वाली मूर्ति क्यों नहीं स्थापित की?
बिल्कुल सर।
एक नंबर। देश में क्या हो रहा है, आज हमारी पार्टी ने एक ब्लैक पेपर जारी किया है, आयात निर्यात का अंतर तीन गुना बढ़ गया, वो नहीं बताएंगे।
अजय जी, अगर जाते, यही तो बोल रही हूँ, अगर जाते ना, अगर जाते तो ये सवाल नहीं आता, अगर जाते तो शायद ये सवाल आपके जहन में नहीं आता कि पुरानी वाली मूर्ति स्थापित क्यों नहीं की।
सत्तर परसेंट एकलव्य स्कूलों में शिक्षक कॉन्ट्रैक्ट पे, ये नहीं बताएंगे। अरे हम लोग कई बार गए हैं। अभी पंद्रह तारीख को हमारे पीसीसी चीफ और प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे जी, अजय राय जी गए, राहुल जी अयोध्या गए हैं।
नए मंदिर की बात कर रही हूँ, अरे सर नए मंदिर की बात कर रही हूँ, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के बाद की बात कर रही हूँ। अयोध्या जाना और रामलला के दर्शन करने में बड़ा अंतर होता है।
अरे अयोध्या प्राची जी, अंतर तो आपके पूछने में है, मैं आपको बताना चाहता हूं।
पहले भी आपसे बहस हो चुकी है, पहले भी बहस हो चुकी है। ना ना, मेरे पूछने में नहीं है, मैं तो बड़ा स्पष्ट पूछ रही हूँ, मैं बड़ा स्पष्ट पूछ रही हूँ।
उत्तर प्रदेश में पिछहत्तर जनपद हैं और उनमें से वन ऑफ देम एक अयोध्या भी है और अयोध्या एक ही जनपद है।
राम, बिल्कुल सर, और वो प्रभु श्री राम की नगरी है अयोध्या।
कोई वो ऐसा नहीं है कि अयोध्या में भगवान भगवान शंकर काशी में मौजूद है, कहीं विष्णु भगवान मौजूद है।
आपके लिए वो एक एक शहर हो सकता है, लेकिन वो हिंदुओं के लिए, हिंदुओं के लिए एक धाम है। यही अंतर है ना अजय वर्मा जी, हिंदुओं का धाम है।
ये सनातन का अपमान करने वाले ये नकली हिंदू, ये गोडसे के विचारक, इन्हें आपको पता नहीं है।
तो स्वामी प्रसाद मौर्य पर क्यों चुप रहते हैं? बोलिए ना, बोलिए ना अखिलेश यादव जी से कि कार्रवाई करें।
ये महात्मा गांधी के इस देश में वैमनस्यता फैलाते हैं, दलितों का अपमान करते हैं।
सनातन की इतनी चिंता है, स, एक मिनट, एक मिनट, सनातन की चिंता है, सनातन की चिंता नहीं, नहीं, सनातन की चिंता है, सनातन की चिंता है आपको, सनातन धर्म की चिंता है, तो स्वामी प्रसाद मौर्य पर कार्रवाई करवाइए ना अखिलेश यादव से।
मैं पूरा करूंगा। दलितों का अपमान करते हैं, ये एससी का अपमान करते हैं, ये देश की पिचासी परसेंट आबादी का अपमान करने का काम करते हैं और ऐसे लोगों को इस हिंदुस्तान में रहने का अधिकार नहीं है, इन्हें पाकिस्तान भेजो,
ठीक है, विजय शंकर तिवारी जी, देखिए आप लोगों पर सवाल के जवाब नहीं आते ना, तो आप क्या करते हैं, अपना भाषण शुरू कर देते हैं और उस भाषण को बोलने के लिए आपको लगता है कि ये मंच आपके लिए मुफीद है, तो क्लियर कर देती हूँ, उस मंच पर आपको सवालों के जवाब देने होंगे, भाषण से काम नहीं चलेगा। अब विजय शंकर तिवारी जी, क्या गलत कह रहा है विपक्ष अगर ये कह रहा है कि हमें जरूरत नहीं है ना वीएचपी की ना bjp की, राम हम सबके हैं, हम क्यों बताएं हम कब जाएंगे?
इन्हें पाकिस्तान भेजो।
नहीं, जरूरत होनी भी नहीं चाहिए। हम काम भी यही कर रहे हैं कि किसी समाज को किसी मंदिर में जाने की जरूरत, किसी की जरूरत क्यों पड़े, स्वयं जाता है।
हम्म।
और आज भी लाखों लाख श्रद्धालु वहाँ पर दर्शन करने जा रहे हैं। कोई विश्व हिंदू परिषद संघ थोड़ी ले जा रहा है, उनकी आस्था है, उनकी श्रद्धा है। और अभी अखिलेश जी ने कहा है कि ये व्यक्तिगत मामला है, व्यक्तिगत मामला है, बिल्कुल आस्था का विषय, और मैं भी यही मानता हूँ। लेकिन जिनकी आस्था अकबर में होगी, जिनकी आस्था औरंगजेब में होगी, जिनकी आस्था बाबर में होगी, जिनकी आस्था टीपू में होगी, उनकी आस्था राम में कैसे हो सकती है भाई? एक बड़ा प्रश्न है। और दूसरी बात मैं कहता हूं कि इसके पर्याप्त उदाहरण हैं, और पर्याप्त उदाहरण ये हैं कि आप देखिए, जब गोधरा में एक ट्रेन के अंदर छप्पन लोग मारे गए, जलाकर मारे गए, जलाने वाला पकड़ा गया, पकड़ने के बाद उसको छुड़ाने के लिए, उसको बचाने के लिए वकीलों की फौज किसने खड़ी की? सबको पता था किस पार्टी का आदमी है। और वही जब भगवान राम के मंदिर के लिए मुकदमा चल रहा था, सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, तो दर्जनों वकील किसने खड़े किए ताकि मंदिर ना बने।
हम्म।
आस्था का तो विषय है, व्यक्तिगत आस्था का विषय है, लेकिन जिनकी आस्था राम में होगी ही नहीं वो जाएंगे कैसे? एक अहम विषय यह निकलता है। एक बात और, आप पिछले उन्नीस, एक मिनट प्राची,
लेकिन कांग्रेस तो गई ना विजयशंकर तिवारी जी, कांग्रेस तो गई, आपसे पहले चली गई, वो तो पहले जाकर स्नान कराए, यूपी का जो डेलीगेशन गया था रामलला के दर्शन भी तो किए ना उन्होंने।
मैं, मैं, मैं एक, हम्म, एक मिनट, एक मिनट, मैंने, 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 मैंने क्या कहा?
हाँ
मैंने कहा जिनकी आस्था होगी वो तो जाएंगे, तो मैंने कहा ना कि जिनकी आस्था होगी जाएंगे, लेकिन जो अभी रामलला के दर्शन करने गए, प्राण प्रतिष्ठा के समय गए और वो घोषित हो गए, वो प्रतीक्षा कर रहे हैं कब उनको निकाला जाएगा, कि क्यों मैं, मैं राम मंदिर के दर्शन करने गया।
हाँ हम्म हम्म
लेकिन कुल मिलाकर के एक बात समझने की आवश्यकता है कि देश में इतने नाम, ताजमहल, लाल किला, हुमायूं किला, ये प्रसिद्ध हुए देश में, लेकिन राम मंदिर, अयोध्या, काशी, मथुरा, उज्जैन, ये, ये कहीं प्रचलित नहीं हुए, कहीं प्रकाशित नहीं हुए।
ठीक, नहीं वो तो अपनी, लेकिन वो अपनी मर्जी से गए ना, कांग्रेस का डेलीगेशन अपनी मर्जी से गया, रामलला।